बहुत सी लेडीज़ को पीरियड के दिनों में बहुत पेन होता है और पीरियड भी अनबैलेंस हो जाते हैं और कईयों को वन मंथ छोड़ के वन मंथ बाद पीरियड होते हैं, जिसके कारण लेडीज़ को बड़ी प्रॉब्लम होती है, जैसे पेट दर्द, कमर दर्द होने के साथ साथ उसमें चिड़चिड़ापन और डे बाय डे मोटापा भी आता जाता है। तो इस प्रॉब्लम की सॉल्यूशन के लिए आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही healthy drink. इस हेल्दी रेमेडी के लिए आपको जो सामान चाहिए वो आपको आपके किचन में ही मिल जाएगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ आशा, स्वागत करती हूँ आपका मेरे channel cook delicious with Asha में। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें एक गिलास पानी हम डाल देंगे। इसको हम लो फ्लेम पर गैस पर चढ़ा देंगे और अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च। तो ये पाँच छः काली मिर्च मैंने मैंने ले ली है और इनको हम कूट कर इस पानी में ऐड करेंगे। काली मिर्च हम खाना बनाने में यूज़ करते हैं और इसके बहुत से फ़ायदे होते हैं। कफ कोल्ड में भी ये बहुत राहत देते हैं। तो इनको हम थोड़ा क्रश करके कूट कर इस पानी में ऐड कर लेंगे। काली मिर्च गर्म तासीर की होती है तो छाती और गले में जमा हुआ कफ भी ये बाहर निकाल देती है और लेडीज़ में भी जो पीरियड संबंधी प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करने में भी इसका बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये देखिए छः सात काली मिर्च को मैंने कूट लिया है और अब इसको हम इसमें गुनगुने पानी में ऐड कर लेंगे। अब हम ऐड करेंगे एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन भी गर्म तासीर की होती है, तो आप देख सकते हैं ये जीरे जैसी लगती है लेकिन उससे बहुत ही बारीक टाइप की होती है और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है अजवाइन में। और इसको भी हम खाना बनाने में यूज़ करते हैं और गैस एसिडिटी को भी ये कम करता है और कब्ज की प्रॉब्लम को भी ये सॉल्व करता है। और साथ ही में हम ले रहे हैं एक इंच अदरक का टुकड़ा, तो इसको मैंने वॉश करके छील लिया है और अब इसको हम कूट लेंगे बारीक ओखली में और एकदम बारीक इसे कूटना है और इसको भी हम इस पानी में ऐड कर लेंगे। तो अदरक भी हमें आसानी से हमारे किचन में मिल जाता है और इसकी तासीर भी गर्म होती है और ये भी हमें कफ कोल्ड से राहत दिलाता है और महिलाओं को उनके रुके हुए पीरियड में भी ये बहुत हेल्प पहुंचाता है। और अब साथ ही में हम डाल रहे हैं एक टेबल स्पून जीरा। तो मेरे पास ये छोटी टेबल स्पून है तो इससे मैं नाप कर दो टेबल स्पून जीरा इसमें डाल रही हूँ। और जीरा भी हमें आसानी से हमारी रसोई में मिल जाता है। और अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम पकने देंगे और इनका सारा जो भी फ्लेवर है वो अच्छे से पानी में मिल जाना चाहिए। तो हमें करीबन चार से पाँच मिनट तक इनको मीडियम फ्लेम पर पकने देना है ताकि इनका सारा फ्लेवर इस पानी में मिल जाए और पानी की क्वांटिटी एक गिलास से घटकर करीबन एक कप रह जाए। तो इतनी देर तक हमें इसको कुक करना है। और आप चाहें तो थोड़ी सी कच्ची हल्दी अगर आपके पास है तो आप वो भी इसमें घिसकर थोड़ी सी डाल सकते हैं। मेरे पास वो अभी अवेलेबल नहीं है तो इसीलिए मैंने नहीं डाली। और अगर कच्ची हल्दी ना भी हो, हमने इसमें बाकी जो सभी चीज़ें डाली हैं वो बहुत ही हेल्पफुल है हमारे पीरियड का पेन कम करने के लिए और हमारे पीरियड्स को रेगुलर करने के लिए। और अब हम इसमें मीठे के लिए डालेंगे एक टुकड़ा गुड़ का। तो आपको जितना मीठा चाहिए, ज़्यादा या कम, आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। तो मैं ये एक कप के लिए हिसाब से थोड़ा सा छोटा टुकड़ा गुड़ का भी इसमें डाल रही हूँ। और अब गुड़ को भी हम इसमें मेल्ट होने देंगे।
तो ये देखिए तीन से चार मिनट हमने इसको मीडियम फ्लेम में कुक किया था और अब मैंने गुड़ डालते ही इसको हाई फ्लेम पर कर लिया है और एक से डेढ़ मिनट तक हम इसको हाई फ्लेम पर भी बॉयल आने देंगे। तो आप देख सकते हैं कि इस, इस पानी की क्वांटिटी घटकर आधी रह गई है और गुड़ भी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसको एक कप में सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, पीरियड पेन को तो ये कम करेगा ही और पीरियड को भी रेगुलर करेगा। उसके साथ साथ कफ कोल्ड के लिए भी ये ड्रिंक पीना बहुत फ़ायदेमंद है। बस आप इसमें थोड़े चार पांच तुलसी के पत्ते भी क्रश करके डाल दें। तो ये देखिए सारे सारी ड्रिंक को मैंने छलनी से छानकर एक कप में कन्वर्ट कर लिया है। तो ये ड्रिंक हमारी प्रॉब्लम को तो सॉल्व करेगा ही। तो अब बात आती है कि हमको इस ड्रिंक को लेना कब है। तो नाइट में सोने से पहले हमें इस ड्रिंक को लेना है और अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप दो टाइम सुबह और शाम को इस ड्रिंक को ले सकते हैं। तो आप भी इस ड्रिंक को बनाइए, पीजिए और एक बार में ही आपको बहुत फ़र्क लगेगा। आप रात को इसको लीजिए और ये आपकी पीरियड रिलेटिव प्रॉब्लम को तो सॉल्व करेगा ही, साथ के साथ ये ड्रिंक आपकी कमर दर्द, पेट दर्द में भी काफ़ी हद तक राहत देगा और नब्बे परसेंट आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। और अगर दो बार पीने से भी आपके पीरियड खुलकर नहीं आते तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, क्योंकि नॉर्मल पीरियड संबंधी प्रॉब्लम में तो ये ड्रिंक बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेमेडी पसंद आई हो या ज़रा भी आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक लाइक लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।